This is question from Feb 2022। तो आपको सिंपल सिस्टम ऑफ इक्वेशन का क्वेश्चन है और अगेन मल्टी करेक्ट में आया हुआ है। तो 2022 में सिस्टम ऑफ इक्वेशन के, आ, दो मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चन आए, यानी कि 9.5 मार्क्स का है और दोनों के दोनों क्वेश्चन आप exam में कर सकते थे। ठीक है, तो ये बेसिक सी चीज़ है। Two x plus k y is equal to आपको दिया हुआ है two minus k, and then k x plus two y is equal to k, and then k y plus k z is equal to k minus one. और आपको फाइंड करना है value of k such that this system is consistent. Option दिए हुए हैं 1, 2, माइनस वन एंड माइनस टू। तो कहाँ ये सिस्टम सॉल्यूशन रखेगा? तो सिंपली या जनरली आप ट्राई क्या करते हो, इसको मैट्रिक्स बना के एक्लन फॉर्म में चेंज करोगे तो वहाँ कैलकुलेशन बहुत हैवी है। एक्लन फॉर्म का मतलब क्या है? वेरिएबल को एलिमिनेट करना है। तो यहाँ से वेरिएबल को एलिमिनेट कैसे कर सकते हो, इसको के से मल्टीप्लाई कर लो और इसको 2 से मल्टीप्लाई कर लो। ठीक है, तो दिस इक्वेशन के और इसको 2 से मल्टीप्लाई करके और सब्ट्रैक्ट कर दो, तो ये टर्म गेट कैंसिल आउट। ये क्या आ जाएगा, k square minus four into y is equal to ये आ जाएगा टू के माइनस के स्क्वायर और माइनस टू के। तो ये टर्म कैंसिल आउट, यहाँ से आपके पास क्या आ जाएगा, k square minus four y is equal to minus of k square. अब अगर आपके पास k इज इक्वल टू 2 हो जाए या माइनस टू हो जाए, ठीक है, k इक्वल टू 2 या माइनस टू, तो ये साइड क्या होगी जीरो और ये साइड क्या होगी नॉन जीरो। तो डेफिनेटली k इक्वल टू 2 और माइनस टू पे यहाँ सिस्टम सेटिस्फाई नहीं होगा, तो हैज नो सॉल्यूशन और इनकंसिस्टेंट सिस्टम। ठीक है, और यहीं से दूसरे ऑप्शन उसने क्या दिए हुए हैं, k इक्वल टू 1 और माइनस वन। तो अगर मैं k इक्वल टू 1 पुट करूंगा तो ये क्वांटिटी आपके पास क्या आएगी, minus three y is equal to minus one, तो implies y equal to one by three आ गया। और k इक्वल टू माइनस वन पुट करूंगा तो ये आपके पास again minus three y equal to minus one, तो y अगेन क्या आ गया वन बाई थ्री। तो k 1 और माइनस वन पे y की वैल्यू वन बाई थ्री है। तो यहाँ से सिस्टम ऑफ इक्वेशन क्या बन जाएगा, k इक्वल टू 1 के लिए, तो ये आ जाएगा two x plus y is equal to one, और ये आ जाएगा आपके पास x plus two y is equal to one, और ये सिस्टम आ जाएगा आपके पास y plus z equal to zero. तो यहाँ से <clears throat> y is equal to minus z और y ऑलरेडी आ गया वन बाई थ्री, और x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x is equal to one minus two y. यहाँ वैल्यू पुट करके देख लो, तो y की वैल्यू पुट करोगे तो ये क्वांटिटी क्या आ जाएगी आपके पास, या ये जो हमने वैल्यू फाइंड करी है इसी सिस्टम से फाइंड करिए तो <clears throat> सॉल्व कर लो, तो x equal to one minus y की वैल्यू वन बाई थ्री, तो दिस इज टू बाई थ्री, तो ये आपके पास आ जाएगा वन बाई थ्री। तो x equal to one by three और y equal to one by three put करोगे तो ये सिस्टम भी सेटिस्फाई होगा, तो इस केस में सोल्यूशन होगा। और similarly k equal to minus one put करोगे तब भी ये सोल्यूशन रखेगा। तो आपका सिस्टम कंसिस्टेंट कब होगा, जब k equal to one and minus one. <clears throat> तो इस पूरे प्रोसेस को अगर मैं सॉल्व कर रहा हूँ तो मुझे मैक्सिमम विद डिस्कशन आपके कितने लगे, फाइव टू सिक्स मिनट। तो क्वेश्चन जब आप करते हो, अ, पार्ट सी में तो उसमें जल्दबाजी नहीं करना है, आपको सिंपली एक सिस्टमेटिकली प्रोसीजर यूज़ करना है, कैलकुलेशन बट ध्यान से करनी है। ये नहीं कि आप जल्दबाजी में बाकी क्वेश्चन के चक्कर में जो आपको बहुत सिस्टमेटिक और जो क्वेश्चन आपको ईजिली आता है वो गलत कर दो, ठीक है। और <coughs> पार्ट सी में आपके पास पंद्रह से अठारह क्वेश्चन ऐसे हमेशा होते हैं जो आपके डोमेन में से होंगे, जिसके बारे में आप जानते होंगे, ठीक है। बस वही आपको पार्ट सी के पंद्रह से अठारह क्वेश्चन टारगेट करने हैं, और अगर इतने क्वेश्चन कर दोगे तो डेफिनेटली आपका jrf हो जाएगा। पार्ट बी में ऑन एन एवरेज आप अपनी सारी परफॉर्मेंस देख लो कि बारह से पंद्रह क्वेश्चन आप हर स्टूडेंट करके आता है। तो पार्ट बी में आप अगर अभी बारह कर रहे हो तो इम्प्रूव करोगे तो पंद्रह या अठारह कर पाओगे, ठीक है। लेकिन पार्ट सी में आप अपनी इंप्रूवमेंट देखो कि पार्ट सी में अभी आपकी क्या सिचुएशन है और आगे आपको कितना इंप्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो answer should be A and C.